नमस्कार दोस्तों, स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। तो CBSE BOARD से जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, आज उन बच्चों ने जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में CBSE BOARD से पढ़ रहे हैं, दिया है अपना Home Science का पेपर। और अब आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब पर एक ऐसी वीडियो जिसके अंदर आपके पेपर का सॉल्यूशन दिया हो। तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। यहाँ पर आप लोग देखेंगे अपने Home Science के क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन। ये सेट फोर है बेटा, सत्तर नंबर का पेपर आप लोगों का आया था। क्वेश्चन पेपर को साथ में रखेंगे और मिलान करेंगे, टिक लगाएँगे अपने सही आंसर पर और लगभग देखेंगे कि कैसा गया है आपका पेपर, क्या है, कितना लगभग आप लोग स्कोर करेंगे। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएँगे। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। और जिन्होंने अपने बाकी सब्जेक्ट का paper solution नहीं देखा है तो वो भी आप शिक्षा प्रवाह पर देख सकते हैं। Red ribbon express R R E परियोजना के क्रियान्वयन में निम्नलिखित में से किसका सहयोग नहीं था? तो इसका सही आंसर होगा बेटा यूनेस्को। ठीक है, यूनेस्को का संबंध नहीं है रेड रिबन एक्सप्रेस से। इसके अलावा यूनिसेफ, नेहरू युवा केंद्र संगठन और नाको तीनों संबंधित हैं रेड रिबन एक्सप्रेस परियोजना से। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, महिला मजदूरों की समस्याओं का निपटारा करने के लिए कौन से मंत्रालय में महिला प्रकोष्ठों की स्थापना की गई है? तो वो है ऑप्शन डी आपका श्रम एवं रोजगार। तो फर्स्ट का बी और सेकंड का डी। थर्ड है आपका लंबी पैदल यात्रा, हाइकिंग तथा जोखिम भरे खेलों में भाग लेने वाले व्यक्तियों को आतिथ्य प्रदान करता है। तो वो है आपका ऑप्शन सी सुसज्जित शिविर कैंप। बेटा ये क्वेश्चन पेपर आप लोगों का सॉल्व किया गया है। लगभग 99% इसमें सभी क्वेश्चंस के आंसर जो आपको बताए जा रहे हैं वो सही हैं। एक आध क्वेश्चन आप लोगों का हो सकता है कि CBSE जो है उसका जो आंसर है कुछ और कंसिडर करे, लेकिन 99% ये सॉल्व किया गया है आप लोगों के लिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, आयशा लड़कियों की सुरक्षा के लिए एक अभियान चला रही है। इस अभियान के लिए उसे लघु फिल्म बनानी है जिसके लिए उसे कैमरे की तकनीकों तथा वीडियो उत्पादन के बारे में जानना आवश्यक है। निम्नलिखित में से कैमरा उपकरण को सही ढंग से परिचालित करने के लिए आवश्यक कौशल की पहचान कीजिए। तो कैमरा चलाने के लिए उसके पास होना चाहिए तकनीकी कौशल। ऑप्शन सी बेटा इसका सही आंसर है। ठीक है, ऑप्शन सी तकनीकी कौशल। क्वेश्चन नंबर फाइव है, उस रंग सुमेल योजना का नाम बताइए जिसमें केवल उदासीन रंगों का प्रयोग किया जाता है। तो अवर्णी, अवर्णी जो है इसके अंदर हम लोग यूज करते हैं ब्लैक, ग्रे और वाइट कलर।
ठीक है, ये तीनों रंगों का हम यूज़ करते हैं जिसको हम एक तरह से उदासीन रंग बोलेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, दिए गए चित्रों में हस्तशिल्प को हस्तशिल्प को पहचानिए और उस राज्य का नाम बताइए जहाँ के लिए लोकप्रिय है। तो मुखौटे हैं ये और ये कहाँ पर बनाए जाते हैं? ऑप्शन सी राजस्थान में। बेटा राजस्थान इसका सही आंसर है। ये जो बच्चे ब्लाइंड्स थे उनके लिए ये क्वेश्चन था, ठीक है। सेवन है, आपकी माँ चांदी की चूड़ियाँ खरीदना चाहती हैं, उन पर कौन सा मानकीकरण चिन्ह उन्हें देखना चाहिए? तो कौन सा चिन्ह देखना चाहिए? B S I hallmark, B S I hallmark, option B इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट है, वे क्षमताएं जो लोगों को समुचित तरीकों से व्यवहार करने योग्य बनाती हैं, विशेष रूप से उन परिस्थितियों में जो उनके लिए चुनौतीपूर्ण होती हैं, क्या कहलाती हैं? तो जीवन कौशल में हम ये सब चीज़ें सीखते हैं, क्या कि हमें किस परिस्थिति में कैसा व्यवहार करना है, ठीक है, ये जीवन कौशल के अंतर्गत आता है। तो एट का बी सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। तो मिलान करते हैं। National you national youth policy मतलब राष्ट्रीय युवा नीति आपका 2014 में हो गया। और प्रथम एसओएस बाल गांव, ठीक है, चिल्ड्रंस विलेज जो था फर्स्ट एसओएस, वो आपका 1964 में था। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा आपकी 2005 में आई थी। और उसके बाद national policy for older persons यानी वृद्ध जनों के लिए राष्ट्रीय नीति जो आई है वो 1999 में आई है। तो फर्स्ट का फर्स्ट, सेकंड का थर्ड, थर्ड का सेकंड एंड फोर्थ का फोर्थ, यानी कि ऑप्शन सी इसके अंदर आपका सही विकल्प है। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। तो इस क्वेश्चन पे बेटा थोड़ा सा डाउट है, लेकिन जहाँ तक है हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए ये, ठीक है। बाकी आप लोग मुझे बताएंगे अगर कुछ इसके अंदर आपको लगता है तो। जैसे है ये आपका खाद्य एवं पेय विभाग, ये आपका चला जाएगा पार्टी, सेफ डे पार्टी, ठीक है। फ्रंट ऑफिस आपका चला जाएगा रिसेप्शनिस्ट, गृह व्यवस्था में आ जाएगा आपका कमरा परिचर, और सहायक सेवा विभाग में आ जाएगा आपका लेखाकार। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन ए सही विकल्प है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होना चाहिए मेरी तरफ से। और बाकी अगर इस क्वेश्चन में आपको कुछ कमी लगती है, गलती लगती है, तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ पर देखते हैं। इस क्वेश्चन में बेटा आपसे पूछा गया है, ऊपर से कपड़े डालने वाली धुलाई मशीन में वस्त्र धुलाई की विधियों को पहचानिए।
फर्स्ट है आडोलन, अवपातन, कैलेंडरिंग और स्पंदन। तो बेटा आल, आलोडन इसका सही आंसर है एक तो, ठीक है। अवपातन आपको पता है फुली ऑटोमेटिक में यूज़ होता है, ठीक है। सेमी ऑटोमेटिक यानी जिसमें सामने से, सेमी ऑटोमेटिक जिसमें ऊपर से कपड़े डाले जाते हैं, फुली ऑटोमेटिक जिसमें सामने से कपड़े डाले जाते हैं। तो अवपातन इसका सही आंसर नहीं है, इसका सही आंसर है आलोडन और आपका ऑप्शन फोर स्पंदन। तो फर्स्ट एंड फोर किधर दिया गया है, आपको दिया गया है ऑप्शन बी में। तो option B first and four इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह में बेटा आपसे पूछा गया है, राघव विकास संसार के क्षेत्र में जीविका बनाना चाहता है, निम्नलिखित में से कौन से विकल्प को वह चुन सकता है? अनुसंधान छात्र यानी कि रिसर्च स्कॉलर, तो स्टडी तो आती है उसमें, रेडियो जॉकी, टीवी एंकर और दृश्य व्यापार डिजाइनर। तो विकास संचार में हम तीन चीज़ को ले सकते हैं और वो है अनुसंधान, रेडियो जॉकी और टीवी एंकर, क्योंकि ये तीनों दोनों मीडिया से संबंधित है और पहला स्टडी से संबंधित है। तो first second third option D में हमें विकल्प दिए गए हैं, तो ट्वेल्व का होगा ऑप्शन डी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तेरह है, स्वर्णिम माध्य का अनुपात वस्त्र के माप के अनुसार निम्नलिखित अनुपातों पर आधारित होता है। तो ये तो एक याद किया हुआ क्वेश्चन है, इसका कोई ट्रिक तो है नहीं। तो five eight and thirteen and three five और एट, यानी कि question number third and fourth जो विकल्प आ रहा है हमारा ऑप्शन बी में आ रहा है, तो थर्टीन का ऑप्शन बी सही आंसर है। इसके बाद बेटा हम लोग बढ़ रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है एक केस स्टडी, ठीक है, आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा, मैं सिर्फ आपको आंसर बताऊंगी। तो सूक्ष्म पोषकों की कमी को क्या कहते हैं? एनीमिया, अरक्तता, खून की कमी, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। पंद्रह है, व्यक्ति के स्तर पर विभिन्न बीमारियों के पोषण प्रबंधन करने वाले व्यवसायिकों को क्या कहते हैं? तो व्यक्ति के स्तर पे यहाँ पर बात हो रही है, तो आहार विशेषज्ञ एक मतलब पर केस काम कर रहे होते हैं, ठीक है। और आपका फिफ्थ हो गया, और एक तो आपका फिफ्थ हो गया, एक आपका फर्स्ट हो गया और एक हो गया आपका चिकित्सकीय पोषण उपचारक, ठीक है। ये आपको मतलब ऐसे व्यक्ति के स्तर पर प्रबंधन किया जाता है, पोषण प्रबंधन किया जाता है। तो अब हमें कोई विकल्प ढूंढना पड़ेगा फर्स्ट, फोर और फिफ्थ जिसमें आ रहा है। तो फर्स्ट, फोर और फिफ्थ आ रहा है हमारा ऑप्शन डी में, तो ऑप्शन डी इसका बेटा सही आंसर होना चाहिए।
नेक्स्ट है आपका केस स्टडी पर ही है नेक्स्ट क्वेश्चन भी कि निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति उत्पन्न होती है जब एक व्यक्ति के शरीर का भार उसकी आयु के अनुरूप उचित भार से कम होता है। इससे आसान क्वेश्चन तो आपका पूरे क्वेश्चन पेपर में कोई नहीं है और इसका सही आंसर ऑप्शन बी अल्प भारी, ठीक है, जिसको हम बोल देते हैं अंडरवेट। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, जन स्वास्थ्य पोषण किससे संबंधित है? जन की बात हो रही है बेटा, तो व्यक्तिक वाले ऑप्शन को हटा दो, ठीक है, व्यक्तिक वाले ऑप्शन हटा दिए, जनसंख्या, सामुदायिक और समग्र। इससे सरल क्वेश्चन भी आपसे नहीं पूछा जा सकता। तो सेकंड, फोर और फिफ्थ, सेकंड, फोर और फिफ्थ कहाँ मिलेगा आपको? सेकंड, फोर और फिफ्थ मिला है आपको ऑप्शन डी में, है ना, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वास्थ्य देखभाल के तृतीय स्तर का उदाहरण नहीं है? तो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है ना, नाम में ही प्राथमिक आ रहा है, तो ये प्राथमिक तृतीय में कैसे चला जाएगा? तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर। देखा तीनों क्वेश्चन कितने आसान थे इसमें एमसीक्यू। अभी आ, है आपका खंड खा, खंड खा के आंसर आप लोगों ने कर दिया होगा, आप लोग बहुत समझदार हैं, मुझे यकीन है। हम लोग बढ़ेंगे हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे, ठीक है। ये सब आपके ऐसे लॉन्ग क्वेश्चन हैं, इन सबको आप लोग ऐसे देख भी लोगे, आपको पता भी होगा कौन से चैप्टर से हैं, कहाँ पे सॉल्यूशन है। उनतीस पर है आपका क्वेश्चन, खाद्य मानकों, गुणवत्ता और व्यापार से संबंधित निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों का पूरा नाम दीजिए। तो सी ए सी का पूरा नाम आपको बताना है। तो सी ए सी का पूरा नाम है बेटा कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन, ठीक है। I O S, I S O, I S O का पूरा नाम है आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। इसी तरह से आपका जो थर्ड है डब्ल्यू टी ओ, ये है world trade organisation, sorry W T O है आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है बच्चे। तो ये था आप लोगों का paper solution, और तो बाकी आपके लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, आप लोगों ने लगभग सॉल्व कर ही लिए होंगे। अच्छा आपका पेपर गया होगा इसी उम्मीद के साथ। ऑल द बेस्ट आप सभी को, अच्छे मार्क्स आप लोग लेकर के आएँ और मेरी मेहनत की भी आप सराहना करें, मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको ऐसे लग रहा है कि जी अभी तो हमने ऐसे ना ट्वेल्थ क्लास पास कर ले कर ही लेंगे, एग्ज़ाम हो गए हैं, तो वो अनसब्सक्राइब कर रहे हैं यार चैनल को, ऐसा ना करें, ठीक है। चैनल को अनसब्सक्राइब ना करें। और इसके साथ ही साथ जिन्होंने नहीं किया है उनके लिए बहुत बड़ा थैंक यू. आगे आप लोग अपना सी यू ई टी एग्ज़ाम देंगे, उसके लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएं, मार्क्स के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। पेपर आपके सभी और जो बाकी बचे हों वो भी अच्छे जाएंगे। इसके साथ ही साथ मिलते हैं ShikshaPravah की नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys.